दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा या नहीं पता तो बता देता हूँ कि रेजर पे पे कल तक यानी कि 27 मई तक जो रेफ़र स्कीम थी वो थी पाँच सौ रुपये पर रेफ़र की, जिसे बढ़ाकर अब कर दिया है हज़ार रुपये पर रेफ़र। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने रेजर पे डॉट कॉम खोला हुआ है और यहाँ पर एक काउंटडाउन चल रहा है। यहाँ पर देखिए तैंतीस दिन बचे हैं। तैंतीस दिनों के लिए जो रेफ़र स्कीम थी उसे बढ़ाकर अब हज़ार रुपये कर दिया है। पहले पाँच सौ थी ये और इसे बढ़ाकर अब कर दिया है हज़ार रुपये, जो कि तैंतीस दिन के लिए ही वैलिड है। तैंतीस दिन के बाद ये फिर से पाँच सौ रुपये हो जाएगी या ख़त्म भी हो सकती है, पर फिलहाल जो ऑफ़र है वो है हज़ार रुपये पर रेफ़र का और प्लस में zero point two five percent commission कर दिया है, जो कि पहले ज़ीरो पॉइंट वन था, इसे भी बढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो कंपनी चाहती है कि उसका प्रचार ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो कंपनी प्रचार के लिए कर रही है। और दोस्तों आप इस प्रचार में पैसे कमा सकते हो। अब मैं आपको नीचे बढ़ा देता हूँ एक बार ताकि आप कंफर्म हो जाए। यहाँ देखिए, यहाँ भी लिखा हुआ है गेट फ्लैट हज़ार रुपये as a referral bonus whenever you referred business start using Razorpay. यानी कि आप अगर किसी को अपना लिंक प्रोवाइड करते हो रेजर पे का और वो पर्सन आपके लिंक से अकाउंट बनाता है और बिजनेस स्टार्ट करता है, बिजनेस स्टार्ट करने का मतलब है कि ट्रांजैक्शन इस पर स्टार्ट करता है, तब आपको मिलेगा हज़ार रुपये। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या क्या काम करना है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आप डायरेक्ट इस पेज पर पहुंच जाओगे। अगर आप डायरेक्ट रेजर पे की डॉट कॉम पर जाओगे तो आप अकाउंट नहीं बना पाओगे। ठीक है, आपको मेरे दिए हुए लिंक पर ही क्लिक करना होगा, तभी आपका अकाउंट 10 मिनट के अंदर बनेगा। ठीक है दोस्तों, तो इस पेज पर आने के बाद आपको अपनी एक ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देनी है। इसके बाद साइन अप पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक पासवर्ड डालना होगा। पासवर्ड आप अपनी मर्जी से कुछ भी डाल सकते हैं। इसके बाद आपको क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अनरजिस्टर्ड पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना नाम और मोबाइल नंबर डालना है। इसके बाद अगर आप WhatsApp पे नोटिफिकेशन चाहते हो तो आप इस पर टिक रहने देना, नहीं तो इसे हटा सकते हो। ठीक है, इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर छः डिजिट का एक कोड आया होगा, उस कोड को आप यहाँ पर डाल दीजिए। इसके बाद आपको वेरीफाई ईमेल पर क्लिक करना है। ईमेल आईडी वेरिफिकेशन के बाद आपके सामने पेज खुलेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक्टिवेट योर अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, इसके बाद आपका मोबाइल नंबर और इसके बाद आपकी ईमेल आईडी। अगर इसमें कुछ गलती है तो आप इसे सही कर लेना। ठीक है, अगर सब कुछ सही है तो आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों बिजनेस टाइप में आप नॉट रजिस्टर्ड रहने देना। बिजनेस कैटेगरी में आप सेलेक्ट कर लेना कि आपका किस टाइप का बिजनेस है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर आपको अपने बिजनेस की डिटेल डालनी होगी कि आप क्या काम करते हो। मान लो कि आपकी एक किराने की दुकान है, तो किराने की दुकान में क्या क्या सामान बिकता है वो सब कुछ आप यहाँ पर लिख देना, ठीक है। और जैसे कि मेरी दुकान है जहाँ पर मैं ऑनलाइन काम करता हूँ, तो मैंने सब कुछ लिख दिया कि मैं राशन कार्ड का फॉर्म भरता हूँ, वोटर कार्ड का फॉर्म भरता हूँ, या किराना दुकान में लिख दिया, साथ में ऑनलाइन फॉर्म फिलिंग लिख दिया, फोटो कॉपी लिख दी, प्रिंट आउट लिख दिया, मतलब जो आपका काम है वो सब कुछ आप लिख देना और कम से कम आपको 200 वर्ड में यहाँ पर लिखना होगा, ठीक है। इसके बाद एवरेज ऑर्डर वैल्यू में आपको डालना है कि जो आपकी सेल होती है वो कम से कम कितने की होती है और एवरेज कितने रुपए आते हैं, ठीक है। तो एक रुपये से लेकर डेढ़ सौ रुपये मेरी एवरेज सेल होती है। इसके बाद यहाँ पर विदाउट वेबसाइट एंड एप्लीकेशन कर देंगे, क्योंकि हमारे पास ना तो कोई वेबसाइट है और ना ही कोई एप्लीकेशन है, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पैन नंबर डालना है, यहाँ पर अपना नाम डालना है जो कि पैन कार्ड पे लिखा हुआ है। इसके बाद बिलिंग लेवल में आपको डालना है कि आपकी दुकान का नाम क्या है या किस नाम से आप बिजनेस करते हो, वो नाम आप यहाँ पर डाल देना। इसके बाद यहाँ पर डालना है आपको एड्रेस जो कि आधार कार्ड में लिखा हुआ है, ठीक है। इसके बाद पिन कोड, सिटी और स्टेट। इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट की डिटेल डालनी होगी। आपका बैंक पे नाम क्या है, बैंक का आईएफएससी कोड क्या है, अकाउंट नंबर और री एंटर में दोबारा से अकाउंट नंबर। इसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डाल दीजिए, यहाँ पर कैप्चा कोड और यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपके इस आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। यहाँ देखिए दोस्तों लिखा गया है कि we have received your Aadhaar detail. इसका मतलब यह है कि हमारा आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अब आपको सबमिट फॉर्म पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कंसेंट देना है और सबमिट फॉर्म पर क्लिक करना है। यहाँ देखिए दोस्तों लिखा गया है कि जो हमारी केवाईसी थी वो सबमिट हो चुकी है। अब आप यहाँ पर इसे क्रॉस कर दीजिए और देखिए जो हमारा अकाउंट है वो अभी रिव्यूइंग में है, जो केवाईसी डिटेल थी उसे चेक किया जा रहा है। अब दोस्तों आप टाइम नोट कर लीजिए, चौदह बज के आठ मिनट हो रहे हैं, ठीक है। अब देखते हैं कितनी देर में हमारा अकाउंट एक्टिवेट हो पाता है, हमारी केवाईसी सक्सेसफुल हो पाती है, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था चौदह बज के तेरह मिनट यानी कि पाँच मिनट के अंदर अंदर ही हमारी केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है और जो हमारा अकाउंट था वो एक्टिवेटेड हो चुका है सक्सेसफुली। अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद आपको test me to live mode पर क्लिक करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है लाइव मोड और ऊपर भी लिखा गया है लाइव मोड, ठीक है। आपको लाइव मोड में ही काम करना है क्योंकि लाइव मोड में ही आपकी पेमेंट रिसीव होगी और जो भी लिंक बनाओगे वो आपके लाइव चलेंगे। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि आपको कस्टमर से पेमेंट लेनी किस तरीके से है। तो मान लीजिए आपका कोई कस्टमर है जिसने आपको सौ रुपये पेमेंट करनी है, तो आपको क्या करना होगा, आपको आना है इस पेज पर। यहाँ पर आने के बाद आपको पेमेंट लिंक इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट पेमेंट लिंक पर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड पेमेंट लिंक पर नीचे क्रिएट नाउ पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अमाउंट डाल देना है कि कितना अमाउंट आपको कस्टमर से लेना है। फॉर एग्जांपल मैं पचास रुपये लेता हूँ कस्टमर से और मैंने किस काम के लिए है, मैंने रिज्यूम बनाया था उसका, तो रिज्यूम मेकिंग लिख दिया। इसके बाद कस्टमर के डिटेल में आप उसका मोबाइल नंबर लिख दीजिए और यहाँ पर नोटिफाई बाय एसएमएस, इस पर क्लिक करने से क्या होगा कि आपका जो कस्टमर है जिसका ये नंबर है उस पर एक एसएमएस चले जाएगा, जिसके द्वारा वो एसएमएस में जो लिंक है उस पर ही क्लिक करके पेमेंट कर सकता है। ठीक है, इसके बाद रेफरेंस आईडी में आप कुछ भी डाल दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर अगर कस्टमर से कम पैसे लेने हैं, यानी कि कोई डिस्काउंट उसको देना है, तो यहाँ पर क्लिक कर देना, वो डिस्काउंट हो जाएगा। इसके अलावा अगर कुछ नोट्स बनाने हैं आपको, जैसे कि उसने कोई राशन का सामान लिया था और आपको उसकी लिस्ट देनी है पूरी, तो आप इस पर क्लिक करके वो पूरी लिस्ट यहाँ पर बना सकते हो। ठीक है, इसके बाद आपको क्रिएट पेमेंट लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ देखिए दोस्तों लिखा गया है कि पेमेंट लिंक क्रिएटेड सक्सेसफुली। इसके बाद अगर आप नीचे आएंगे तो यहाँ देखिए अभी जो आपने लिंक क्रिएट किया था वो लिंक आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा। अगर बाई चांस कस्टमर से एसएमएस डिलीट हो गया है या फिर कस्टमर के पास एसएमएस नहीं आया है, लिंक नहीं आया है, तो आप डायरेक्टली इस लिंक को क्लिक करके उसे भेज सकते हो और जब वो लिंक पर क्लिक करेगा तो पेमेंट वो कर देगा। ठीक है, अब देख लेते हैं कि कस्टमर पेमेंट करता है तो यहाँ पर क्या होता है। इसके बाद दोस्तों देखिए पचास रुपये की पेमेंट हो चुकी है और यहाँ पर लिखा गया है पेड। ठीक है, मतलब कि कस्टमर ने पचास रुपये की पेमेंट आपके लिंक के थ्रू कर दी है। ठीक है दोस्तों, यहाँ देखिए आप ऊपर आएंगे तो यहाँ पर भी पेमेंट रिसीव्ड हो चुकी है। ठीक है, अब हम जाएंगे ट्रांजैक्शन पर और यहाँ पर भी देखिए जिस पेमेंट आईडी से आपको पेमेंट रिसीव हुई है वो यहाँ पर आ जाएगी। अमाउंट कितना रिसीव हुआ है वो यहाँ पर आ जाएगा। ईमेल आईडी क्या है कस्टमर की वो यहाँ पर आ जाएगी। मोबाइल नंबर क्या है वो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, कितनी तारीख को हुई है, कितने बजे हुई है, सब कुछ यहाँ पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसी तरह जिस जिस कस्टमर की आपको पेमेंट आती जाएगी उसका एक अलग रिकॉर्ड बनता जाएगा। तो हमारा यहाँ पर सारा काम हो चुका है, अकाउंट भी बन गया, अकाउंट एक्टिवेटेड भी हो गया, केवाईसी भी हो गई, प्लस में हमारी एक ट्रांजेक्शन भी हो गई। ठीक है, अब क्या करना है आपको, अब आपको इस पेज पर यहाँ पर पार्टनर्स पे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको शेयर रेफरल लिंक पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने आपका लिंक आ जाएगा। इस लिंक को आपको कॉपी करके अपने फ्रेंड को या WhatsApp ग्रुप में या फिर किसी अदर को आपको सेंड करना है उसे सेंड कर दीजिए। ठीक है, जब वो आपके इस लिंक से अकाउंट बनाएगा तो आपको मिलेगा हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, पर एक चीज़ आप ध्यान रखना है यहाँ पर कि वो पर्सन जो अकाउंट बनाएगा उसे एक दो ट्रांजेक्शन करनी पड़ेगी, जैसे कि आपने करी है ऐसे उसको भी ट्रांजेक्शन करनी ही पड़ेगी। तो इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। आई होप आपको ये पूरा प्रोसेस समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कुछ डाउट है या आपका अकाउंट नहीं बन पा रहा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा WhatsApp नंबर मिल जाएगा, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं वहाँ पर।